दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम की इंग्लैंड के खिलाफ जीत से खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, टीम इंडिया की जीत के बाद इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने दिया भारत पर होश उड़ा देने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम को इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए मैच में शानदार जीत मिली है। ऐसे में जीत के बाद इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक का बयान सामने आया। उन्होंने अपनी टीम को खरी खोटी सुनाने के साथ ही भारत की तारीफ करते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय टीम की जीत के बाद इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने क्या बयान जारी किया, ये तो हम आपको बताएंगे। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, भारतीय टीम विश्व कप चैंपियन बन पाएगी या फिर नहीं? जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि वनडे वर्ल्ड कप के अंदर भारत बनाम इंग्लैंड के बीच लखनऊ के मैदान पर रोमांचक मैच खेला गया, जिसमें भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर के अंदर 229 रन 9 विकेट के नुकसान पर बना दिए। इस दौरान भारतीय टीम की तरफ से रोहित शर्मा ने सर्वाधिक 87 रनों का योगदान दिया। वहीं सूर्यकुमार यादव ने 49 और केएल राहुल ने 39 रनों का योगदान दिया। विरोधी टीम की तरफ से क्रिस वॉक्स ने सर्वाधिक 3 विकेट लिए, तो वहीं लक्ष्य का पीछा करने उतरी इंग्लैंड की टीम की तरफ से लिविंगस्टोन ने सबसे ज्यादा 27 रन बनाए और इंग्लैंड की टीम 129 रन पर 34.5 ओवर में ऑल आउट हो गई। जहां भारतीय टीम की तरफ से मोहम्मद शमी ने सर्वाधिक 4 विकेट लिए, तो वहीं jasprit bumrah ने 3 विकेट झटके और इसके अलावा kuldeep yadav ने 2, जडेजा ने 1 विकेट लिया। ऐसे में भारत को 100 रन से जीत मिली और इसके बाद इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का बयान सामने आया, जिसमें इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने बयान देते हुए कहा कि वनडे वर्ल्ड कप के अंदर आज भारतीय टीम के खिलाफ इंग्लैंड को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा। इस मैच में इंग्लैंड की टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी ऐसा नहीं था जिसने बेहतर प्रदर्शन किया हो। हालांकि इंग्लैंड की टीम का इस वर्ल्ड कप में प्रदर्शन काफी ज्यादा खराब देखने को मिल रहा है, लेकिन मुझे भारत के खिलाफ जीत की उम्मीद इंग्लैंड से थी, लेकिन इंग्लैंड की टीम ने मेरी उम्मीद पर पानी फेर दिया। इस दौरान इंग्लैंड की टीम की तरफ से गेंदबाजों ने तो अपना कार्य बेहतर तरीके से पूरा किया, लेकिन बल्लेबाजों ने कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया। अगर बल्लेबाज बेहतर प्रदर्शन कर देते तो शायद इस वर्ल्ड कप के अंदर भारतीय टीम को इंग्लैंड के खिलाफ मैच में शानदार जीत मिल पाती, लेकिन भारतीय टीम ने इंग्लैंड के खिलाफ इस मैच में शानदार प्रदर्शन करा और इंग्लैंड को बुरी तरीके से हराकर आज इंग्लैंड को उसकी असली औकात दिखा दी। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस वर्ल्ड कप के अंदर भारतीय टीम का लगातार बेहतर प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। कोई भी खिलाड़ी ऐसा नहीं है जिसने भारतीय टीम के लिए इस वर्ल्ड कप में बेहतर प्रदर्शन ना किया हो। इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से बल्लेबाजी तो काफी ज्यादा खराब रही, लेकिन कप्तान रोहित शर्मा ने जिस प्रकार से बेहतर प्रदर्शन किया और कप्तानी पारी खेली, उसके चलते भारतीय टीम को मजबूती मिल गई और उसके बाद का कार्य गेंदबाजों ने कर दिया। गेंदबाजों ने बेहतर गेंदबाजी करते हुए सभी का दिल जीत लिया। उन्होंने बताया कि किस तरीके से आपको मैच में गेंदबाजी करते हुए सामने वाली टीम को बुरी तरीके से हराना चाहिए।
इस मैच में हमारी टीम की तरफ से कोई भी बल्लेबाज बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाया, क्योंकि भारत के गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी की। ऐसे में अब मुझे लग रहा है कि भारत जिस प्रकार से खेल रहा है उसके चलते भारत को वर्ल्ड कप जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारत को इंग्लैंड के खिलाफ किस खिलाड़ी के दम पर जीत मिली है? कमेंट करके बताइए और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।